प्रिय व्यूअर्स, हमारे दृष्टि पीसीएस चैनल पर अब से हर रोज शाम छह बजे राज्य विशेष करंट अफेयर्स देखना ना भूलें। धन्यवाद।
डेली करंट न्यूज में इस वक्त की खबर है, हरियाणा की पीपीपी योजना के आंकड़ों का सत्यापन करेंगे स्वयंसेवक। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने कहा है कि राज्य के लगभग सड़सठ लाख परिवारों के दो दशमलव सात तीन करोड़ लोगों ने परिवार पहचान पत्र यानी पीपीपी के माध्यम से अपना डेटा घोषित किया है। इस पीपीपी योजना में जिन परिवारों की आर्थिक व सामाजिक स्थिति का डेटा प्राप्त हो चुका है, उसके सत्यापन के लिए स्वयंसेवकों को नियुक्त किया जा रहा है। अब तक राज्य के एक हजार चार सौ पिचासी लोगों ने स्वेच्छा से इसके लिए Samarpan Portal पर अपना पंजीकरण कराया है। सत्यापन हेतु स्वयंसेवकों की स्थानीय स्तर की समितियों को जिला स्तर पर तैनात किया जाएगा। इन समितियों में एक सरकारी कर्मचारी, डाटा एंट्री ऑपरेटर, कॉलेज के छात्र, सामाजिक कार्यकर्ता और स्वयंसेवक शामिल होंगे। दस्तावेजों का सत्यापन तीन चरणों में होगा। पहला चरण आय का सत्यापन, दूसरा चरण जन्मतिथि का सत्यापन और तीसरा चरण व्यवसाय, शिक्षा और जाति का सत्यापन। बता दें कि परिवार पहचान पत्र यानी पीपीपी जैसी योजनाओं को इसलिए लागू किया गया है ताकि पात्र व्यक्तियों को सीधे सरकारी योजनाओं का लाभ मिल सके। पीपीपी योजना का प्राथमिक उद्देश्य हरियाणा के सभी परिवारों का प्रामाणिक, सत्यापित और विश्वसनीय डेटा तैयार करना है। एक बार पीपीपी डेटाबेस में डेटा प्रमाणित और सत्यापित हो जाने के बाद पात्र लाभार्थी को कोई और दस्तावेज जमा करने की आवश्यकता नहीं होगी। ध्यातव्य है कि समर्पण हरियाणा सरकार द्वारा शुरू किया गया एक अनूठा स्वयंसेवी अवैतनिक कार्यक्रम है, जो राज्य के युवाओं को दूसरों की सेवा के लिए स्वयं को समर्पित करने की पेशकश करता है। डियर व्यूअर्स, इस टॉपिक को अंग्रेजी में देखने के लिए देखिए हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल।